जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे, newsclick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं अभिसार शर्मा। आगरा में घटना हुई है दोस्तों, एक पुजारी को मंदिर के अंदर मौत के घाट उतार दिया गया है। पुजारी का नाम है शिवगिरी। मगर क्या आपने किसी भी मीडिया में इसकी गूंज सुनी? नहीं सुनी। क्या आपने देखा कि भारतीय जनता पार्टी एक पुजारी के लिए सामने उभर कर आई है कि किस तरह से हिंदू खतरे में है? क्या उन्होंने उस राज्य में कानून व्यवस्था का मुद्दा उठाया? नहीं उठाया। मैं आपको बताता हूं क्यों। क्योंकि अगर शिवगिरी का हत्यारा कोई इमरान आसिफ होता ना, तो अब तक यह खबर इतनी बड़ी हो चुकी होती मुख्य धारा के न्यूज चैनल्स में कि मुसलमानों के बहिष्कार की मांग उठने लगती, कानून व्यवस्था की धज्जियां उड़ा दी गई होती अगर यह घटनाक्रम एक गैर भाजपा राज्य में हुआ होता। मगर यह घटना कहां हुई मैं आपको बताता हूं। यह घटना हुई है आगरा में, जो कि उत्तर प्रदेश में है, और आरोपी का नाम है जीतू, जो स्वाभाविक सी बात है एक हिंदू है। मगर आपने उस गरीब पुजारी की हत्या पर कहीं पर कोई बवाल नहीं सुना, कहीं पर यह नहीं सुना कि उसके साथ क्या नाइंसाफी हुई है, कहीं यह नहीं सुना कि लॉ एंड ऑर्डर की धज्जियां उड़ा दी गई हैं। और Palghar में क्या हुआ था? Palghar में दो बेचारे साधुओं को भीड़ ने मौत के घाट उतार दिया था और आरोपियों में जो करीब 100 लोगों की लिस्ट सामने उभर कर आई थी, उनमें से एक पंच, एक सरपंच के ताल्लुकात बीजेपी से थे और कई कार्यकर्ता उन 100 लोगों में से, कई कार्यकर्ता उन 100 लोगों में से बीजेपी के कार्यकर्ता थे। मगर उस वक्त मीडिया ने क्या किया था याद है आपको? वो जो सरकारी पालतू पत्रकार, उसने तो इस घटनाक्रम के लिए कांग्रेस से लिंक्स जोड़ दिए थे। Arnab Goswami ने यह तक कह दिया था कि Sonia Gandhi आज बहुत खुश होगी, आज वो इटली फोन करेगी और बताएगी देखो मैंने कैसे साधुओं को मरवा दिया। कुछ और पत्रकारों के दर्शन कराना चाहता हूं इन महानुभावों की। ये कोई पत्रकार हैं, कह रही हैं ये कैसे हो सकता है कि एक बुजुर्ग इस वहशी भीड़ को अपराधी लगे, एक डरा हुआ निर्बल जिसके साथ एक खाकी वर्दी वाला हो वो भीड़ को अपराधी लगे। आगे देखिए, ये सभी बड़े-बड़े चैनल्स के पत्रकार हैं। एक वृद्ध साधु वर्दी से उम्मीद लगाए पीछे छिपे तो उसने खुद उन्हें भीड़ को सौंप दिया। चोर समझकर मारने वाली पूरी रिपोर्ट मनगढ़ंत दिख रही है। आगे देखिए, मुझे सीपीएम के सुनीत चोपड़ा ने Palghar मॉब लिंचिंग मामले में यह बताया कि कार्ल मार्क्स के हिसाब से धर्म अफीम है, शायद इसी कारण से वामपंथ के गढ़ Palghar में दो संतों की हत्या कर दी गई।
यानी कि आपने वामपंथ को जोड़ दिया, कांग्रेस को जोड़ दिया, मगर इनमें से किसी भी पालतू ने हमें यह नहीं बताया कि उससे पहले व्हाट्सएप पर यह लगातार चलाया जा रहा है, क्योंकि आप जानते हैं व्हाट्सएप को बीजेपी जो है वो बाकायदा हथियार के तौर पर इस्तेमाल करता है। व्हाट्सएप पर यह चलाया जा रहा था कि देखिए साधु के बेस में हमारे बच्चों को किडनैप किया जा सकता है। मैं जानता हूं, मुझे याद है मैंने उस वक्त एक कार्यक्रम भी किया था इस सिलसिले में तथ्यों के साथ कि इस तरह के व्हाट्सएप फॉरवर्ड्स आए हैं। इस पर किसी का ध्यान नहीं गया था। और आज आगरा में शिवगिरी नाम के पुजारी की हत्या हो गई है। इनमें से किसी भी पालतू ने उसका जिक्र नहीं किया है। दोस्तों, आज मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूं। जो लोग आपको हिंदू धर्म के नाम पर नासमझ समझकर मूर्ख बनाते हैं, क्या आपको उसके पीछे की सियासत नहीं समझ आती? क्या आपको यह नहीं समझ आती कि एक पॉलिटिकल पार्टी जो है वो इस मीडिया के इन पालतुओं का इस्तेमाल करके अपनी सियासत को सीधा करती है? Palghar में जो साधुओं जिनकी मौत हुई थी वो एक लॉ एंड ऑर्डर फेलियर था, वहां पुलिस मौजूद थी, फिर भी नहीं कुछ कर पाई वो। मगर इस तरह से उत्तर प्रदेश के अंदर मिसालें आई हैं सामने कि किस तरह से साधुओं को मार दिया। एक और मिसाल थी, आपको याद होगा। इनमें से कौन आवाज बुलंद कर रहा है, मैं जानना चाहता हूं। मैं जानता हूं दोस्तों कि हर गली नुक्कड़ में पुलिस सुरक्षा नहीं दे सकती, उस बात को मैं बखूबी समझता हूं, मगर मैं उस दोहरे मापदंड की बात कर रहा हूं। यह घटनाक्रम अगर महाराष्ट्र में हुआ होता, राजस्थान में हुआ होता, पंजाब में हुआ होता, तो देखिए इसकी कवरेज ही अलग होती। और सबसे बड़ी बात, अगर यह घटनाक्रम में, अगर यह उत्तर प्रदेश में भी हुआ है, मगर अगर हत्यारा जो है या आरोपी जो है वो एक मुसलमान होता, तो क्या आप जानते हैं इसको लेकर क्या बवाल हुआ होता? मैं आपसे जानना चाहता हूं कि क्या एक हिंदू की जान की कीमत इस बात पर निर्भर करेगी कि उसे मारने वाला मुसलमान है, उसकी हत्या की जमीन एक गैर भाजपा राज्य है, ये कि उसकी हत्या से बीजेपी को फायदा होगा या नहीं होगा? ये तीन बिंदु मैं आपके सामने उठा रहा हूं। कमेंट सेक्शन में इस बात का जवाब दीजिएगा कि क्या एक हिंदू की जान की कीमत इन बातों में निर्भर करेगी? मैं उस पॉलिटिकल पार्टी को दोष दे ही नहीं रहा हूं, वो तो सियासत करेगी और ये बिके हुए डरे हुए पत्रकार उनकी सियासत करेंगे, क्योंकि अगर इन्होंने सरकार से सवाल पूछना शुरू कर दिया तो इनके चैनल बंद हो जाएंगे भाई। हर किसी में इतनी हिम्मत थोड़ा ना होती है newsclick जैसी कि आपके मुद्दों को हम उठाते रहें सरकारी दमन के बावजूद। यहां पर आप देखिए, खुलेआम एक हिंदू पुजारी की हत्या हो जाती है और एक खामोशी बनी हुई है। इत्तेफाकन योगी सरकार के चार साल पूरे हुए हैं आज दोस्तों, और ये देखिए चैनल क्या चला रहा है। कामकाज की कसौटी पर कितनी खरी उतरी उत्तर प्रदेश की सरकार। और इसमें आप देखिए योगी अखिलेश मायावती, रोजगार देने में सबसे बेहतर सीएम कौन है? इसमें यूपी के योगी को, YogiAdityanath को तिरपन फीसदी वोट्स मिले हैं, तिरपन फीसदी। आज मैं कुछ सवाल पूछना चाहता हूं। चार साल हो गए योगी राज को, हम्म? अगर ये रामराज रहा है तो कुछ सवालों के जवाब दीजिए। सवाल नंबर एक, BRDMedicalcollege की वो तस्वीरें याद है आपको? encephalitis से मासूमों की मौत बड़ी तादाद में। सीधे सवालों का जवाब देने के बजाय हमें यह बताया गया था कि अगस्त के महीनों में बच्चों की मौत होती है। DrKafeelkhan को बलि का बकरा बनाकर जेल में डाल दिया गया था और फिर वो दोषमुक्त होकर बाहर निकले। अरे उसके पीछे तो इस कदर पड़े थे ये लोग कि रासुका के अंतर्गत, National Security Act के अंतर्गत उसे फिर से बंद कर दिया था यूपी पुलिस ने। और यही नहीं, encephalitis को लेकर बाद में इन्होंने यह दावा किया कि हमने कार्यक्रम शुरू किया है दस्तक जिसका नाम है, और दस्तक के जरिए encephalitis का हमने निवारण ढूंढ लिया है। दोस्तों, मैंने वायर के लिए, वायर के लिए मैंने एक रिपोर्ट की थी और मैं उत्तर प्रदेश, गोरखपुर, इन तमाम जगहों पर घूमा था और मैंने पता किया था कि जो दावे यूपी सरकार कर रही है वो सही है या गलत है। और मेरी रिपोर्ट में पाया गया कि दस्तक के अंतर्गत जितने भी दावे उस वक्त यानी कि 2018-19 में यूपी सरकार कर रही थी वो सब गलत थे। और इन्होंने बाकायदा न्यूज चैनल्स के पत्रकारों का इस्तेमाल किया यह बताने के लिए कि दस्तक पूरी तरह से सक्सेसफुल रहा है। अब भी ये दावा कर रहे हैं कि इन्होंने निवारण ढूंढ लिया है। मैं जमीन पर नहीं गया हूं, अब मुझे नहीं पता कि इसकी क्या हकीकत है, मगर मैं पूछना चाहता हूं कि क्या वाकई चार साल में रामराज आ गया? वो बच्चों की तस्वीरें भूल गए? दिक्कत की बात यह है कि देखिए, पहले की सरकारें अपराध होता था तो पीड़ितों पर इसका दोष नहीं मढ़ते थे। अब इस तस्वीर को देखिए, एक शव को रातों रात जला रहा है, ये वो Hathras की गुड़िया है। रातों रात इन्होंने शव जला दिया, यह कहते हुए कि अगर हम रात में शव ना जलाते तो लॉ एंड ऑर्डर इश्यू हो सकता था। Hathras की गुड़िया का दुष्कर्म हुआ उसके साथ, फिर उसका सामूहिक बलात्कार और फिर उसकी हत्या कर दी गई। और मां-बाप की रजामंदी के बगैर रातों रात शव जला दिया गया। यह बात अलग है कि अगले दिन धारा 144 का उल्लंघन करके कई दबंग आए और खुलेआम आरोपियों के पक्ष में रैली कर रहे थे, सभाएं कर रहे थे।
मैं समझना चाहता हूँ यह रामराज्य का स्वरूप है। और जो पत्रकार उस वक्त उठा रहे थे आवाज, सिद्दीक कप्पन, इस शक्ल को देखिए, ये आदमी केरला से आता है, ये आज तक जेल में बंद है, आज तक ये जेल में बंद है। उस धारा के अंतर्गत unlawful activity prevention act UAPA, जो कि आतंकवादियों पर लगाई जाती है। आप इसे रामराज कहेंगे, चार साल में यह रामराज है। इन चेहरों पर गौर कीजिए। पवन जायसवाल, इन्होंने मिड डे मील स्कीम पर खबर की थी पवन जायसवाल ने, और इन पर एफआईआर दर्ज कर दी गई। मैंने बताया DrKafeelkhan, रासुका की धारा लगा दी गई, यह कहकर कि इनके भाषण से माहौल बर्बाद हो रहा है। यह बात अलग है, जब इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उन्हें रिहा किया दस महीने बाद तो यह कहा कि इनका भाषण तो राष्ट्रीय एकता का प्रतीक था। अब वो आदमी उत्तर प्रदेश छोड़कर राजस्थान में जाकर जा बसा है, तो ये रामराज है। प्रशांत कनौजिया, एक और पत्रकार, एक नहीं दो, दो, दो बार जेल में बंद कर दिया गया। एक ट्वीट के चलते उन्होंने गलत जानकारी को रिट्वीट कर दिया, बाद में उसे उन्होंने हटा दिया, अपनी गलती मान ली, फिर भी उसको जेल में डाल दिया गया। मैं ये समझना चाहता हूँ ये रामराज्य है। इस गैंगस्टर की शक्ल देखिए, विकास दुबे, इसने उत्तर प्रदेश पुलिस के मेरे सात भाइयों को मौत के घाट उतार दिया था। इनमें से एक डीएसपी गिड़गिड़ा रहा था कि एक स्थानीय पुलिसकर्मी जो वहाँ का थाना अधिकारी है उसके साथ मिली भगत के चलते विकास दुबे जो है अपना साम्राज्य चला रहा है, उसकी बात को अनसुना कर दिया गया। अनंत देव जो कि एसएसपी थे, उन्होंने अनसुना कर दिया और फिर उसने सात पुलिसकर्मियों को मौत के घाट उतार दिया। जब वो पकड़ा गया तो कानून के अंतर्गत कार्रवाई करने के बजाय अचानक उसका वाहन पलट जाता है और रहस्यमय तरीके से उसका एनकाउंटर हो जाता है। न जाने कितने सफेद पोशों का वो नाम ले लेता, वो तमाम चीजें छुप गईं। क्या ये रामराज है? बताइए। ये तमाम मिसालें मैं आपके सामने दे रहा हूँ। जब लॉकडाउन चल रहा था और जब कांग्रेस ने यह कहा कि भाई हम बसें पहुंचाना चाहते हैं, मदद करना चाहते हैं, आप मान भी गए थे, मगर जब बसें वहाँ पहुँचे तो सियासत के चलते आपने उन बसों को घुसने नहीं दिया अंदर, और इतना बवाल हुआ था उस वक्त। तो मैं ये समझना चाहता हूँ कि इसमें जनता का हित कहाँ है। सबसे बड़ी बात, इन्होंने एक मीडिया के जरिए पूरा एक झूठ फैलाया कि अब तो टाइम मैगजीन ने भी YogiAdityanath की तारीफ की है कि उन्होंने कोरोना के दौरान कैसा काम किया। बाद में खबर यह थी कि टाइम मैगजीन को पैसा देकर वो खबर छपवाई गई थी। और दुख की बात यह है कि तमाम न्यूज चैनल्स ने उस झूठ को चलाया। बीजेपी चलाए तो बात समझ आती है, मगर न्यूज चैनल्स ने उस झूठ को चलाया।
तो क्या यह वाकई चार साल यूपी बेमिसाल है या चार साल जनता बेहाल है? दोस्तों, सत्ता के सामने मीडिया को इतना नतमस्तक नहीं देखा और YogiAdityanath तो मुख्यमंत्री हैं एक राज्य के। जी न्यूज पढ़िए, पूर्व आईएएस ऑफिसर सूर्य प्रताप सिंह क्या कह रहे हैं। सूर्य प्रताप सिंह वो शख्स है दोस्तों, जब अखिलेश यादव की सरकार थी तो उस वक्त भी उन्होंने उस सरकार की नीतियों पर सवाल उठाए थे। ये क्या कह रहे हैं? और जी उत्तर प्रदेश अपना पिंड ट्वीट डिलीट करके भाग गया। यही आज के मीडिया की हालत है, कमजोर, बिका हुआ, बेशर्म और बेगैरत छात्र उत्तर प्रदेश की तस्वीर बदल देगा, सरकार को घुटनों पर लाने का मादा रखता है छात्र, छात्रों से पंगा पड़ गया ना महंगा। दरअसल जी उत्तर प्रदेश ने यह खबर चलाई थी कि योगी सरकार के चार साल पूरे, क्या अगले सीएम के तौर पर भी YogiAdityanath को देखना चाहेंगे आप? तो वो जो पोल हो रही थी जिसमें आप देख सकते हैं पिचासी फीसदी जो लोग थे वो कह रहे थे कि हम YogiAdityanath को नहीं देखना चाहते अगले सीएम के तौर पे। जी न्यूज ने उस पोल को ही डिलीट कर दिया। <laughs> भाई हिम्मत रखो ना, जब आप किसी की नौकरी कर रहे हो, जब आप किसी मुख्यमंत्री की सेवा कर रहे हो, तो फिर आप डर के क्यों भाग रहे हो? जैसे ही उस पोल में लोगों ने अपनी राय दिखाई, चाहे उसके पीछे कांग्रेस हो, समाजवादी पार्टी, वो अलग मुद्दा है, मगर ये मीडिया इतनी डरपोक है कि कल को इसका फाइनल रिजल्ट योगी जी के खिलाफ आ जाता तो हम योगी जी को क्या मुंह दिखाते। ये हालत हो गई इन लोगों की, और हर जगह यही है दोस्तों। देखिए, मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, और मैंने ये बार-बार कहा है, जब लॉकडाउन हुआ था तब योगी प्रशासन का जो रवैया था वो औसत से बेहतर था। चाहे बसों को भेजना दिल्ली के दरवाजों पर, बेहतरीन काम था वो YogiAdityanath का। और सबसे बेहतरीन काम जिसने वाकई मेरा दिल छुआ था वो है यूपी पुलिस ने जिस तरह से अफवाहों पर लगाम लगाया था, क्योंकि ये तमाम चेहरे, ये तमाम मीडिया झूठ फैला रहा था तबलीगी जमात के नाम पर, मगर यूपी पुलिस ने उसका पर्दाफाश किया था और मैंने बार-बार उस चीज की तारीफ की है। मगर जो चीजें आपके सामने, उससे आप मुंह तो नहीं मोड़ सकते ना। चार साल पूरे हो गए हैं YogiAdityanath के, मगर आप ये ना भूलें कि आजाद भारत के इतिहास में बहुत से ऐसे कम लम्हे हुए हैं जब करीब सौ विधायक अपने मुख्यमंत्री के खिलाफ बगावत करने सड़क पर आ गए थे, और यह हुआ था यूपी में, और इसे मुख्यधारा की मीडिया ने पूरी तरह से छिपा दिया। आप अंदाजा लगाइए, अगर उस खबर को प्रमुखता देती मीडिया तो आपको क्या लगता है YogiAdityanath बने रहते मुख्यमंत्री के तौर पर? नहीं, मीडिया ने उसे दबा दिया, पूरी तरह से खत्म कर दिया। अब जाहिर सी बात है, उनके जो मुद्दे थे उस बात को लेकर चर्चा ही नहीं हुई।
हां, क्या पांच साल बाद योगी वापस आएंगे, जो वो सवाल वो न्यूज चैनल पूछ रहा था जिसके मालिक राज्यसभा में बीजेपी की मदद से गए। आप ये बात भूल रहे हैं कि बीजेपी के हाथ में जो तुरुप का पत्ता है हिंदू मुस्लिम राजनीति का, उसका सबसे ज्यादा असर यूपी में होता है। यूपी में सबसे ज्यादा पोलराइज्ड जनता है, हिंदू मुस्लिम सियासत का गढ़ यह माना जाता है। 2013 में मुजफ्फरनगर के जो दंगे हुए थे, उसने बीजेपी को जो आंधी दिलवाई थी, जो मदद दिली, दिलवाई थी लोकसभा चुनावों में, अप्रत्याशित है। चार साल पहले जो विधानसभा चुनाव हुए थे, पहले चरण के ठीक पहले, एक रात पहले मामला फिर पोलराइज हो गया था। असदुद्दीन ओवैसी की मौजूदगी, उन्हें कोई बहुत सफलता नहीं मिली थी, मगर जब उनके समर्थक मोटरसाइकिल्स में बैठ के नाराय तकबीर के नारे लगाते थे तो उसका जबरदस्त असर होता था। तो इन तमाम फैक्टर्स ने उस वक्त बीजेपी की मदद की थी। और इस वक्त तो राम मंदिर का शिलान्यास ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है। तो इन फैक्टर्स के चलते अखिलेश यादव, कांग्रेस की मुश्किलें बहुत ज्यादा हैं। और बहन जी, मैं उनकी क्या बात करूं, वो तो गायब ही हैं। वो तो जो भी आजकल बयान दे रही हैं मायावती जी, बीजेपी के पक्ष में जाता दिखाई देता है। और मुझे बहुत दुख होता है दोस्तों, क्योंकि जब मायावती पांच साल राज कर रही थी तो मुझे ऐसा लग रहा था कि वो दौर लॉ एंड ऑर्डर के लिहाज से एक बेहतरीन वक्त था। हाँ, ये बात अलग है कि उन्होंने मूर्तियां बनवा दी, मगर मूर्तियों की क्या बात कर रहे हैं साहब आप, अब तो पूरा का पूरा स्टेडियम प्रधानमंत्री के नाम पर रख दिया जाता है। <laughs> खैर, यकीनन विपक्ष की चुनौती उत्तर प्रदेश में बहुत मुश्किल है, मगर उत्तर प्रदेश के चार साल YogiAdityanath के अंतर्गत अगर आप निगाह डालें तो इसने कई लोगों को एक्सपोज किया है, सबसे ज्यादा मीडिया को, साथ ही प्रचार तंत्र को, समाज को भी, कि हम Palghar को लेकर तो नाराजगी दिखाएंगे जब साधु संत मारे जाते हैं, मगर आगरा को लेकर हम खामोश हो जाते हैं। मेरी इस बात पर गौर कीजिएगा। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।